देखो बच्चों, आज अपने स्टार्ट करते हैं चैप्टर फर्स्ट। चैप्टर का नेम है बच्चे हमारे पास relation and function, संबंध एवं फलन। इससे पहले अपनों ने क्लास इलेवेंथ के अंदर दो चैप्टर किए हैं, chapter first and chapter second. ठीक है, चैप्टर फर्स्ट क्या था हमारे पास? sets था, और चैप्टर जो सेकंड था बच्चों वो हमारे पास function था। ठीक है, चैप्टर फर्स्ट था sets यानी समुच्चय आपने सीखा था क्लास इलेवेंथ में, और चैप्टर सेकंड कौन सा था क्लास इलेवेंथ में? function.
यही
ठीक है, फलन सीखा था आपने क्या होता है। तो उसके अंदर जो sets वाला टॉपिक है और function वाला जो टॉपिक है, दोनों ही टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है। I hope so आपको आते होंगे। तो उसके बाद हमारे पास ये चैप्टर फर्स्ट है relation and function, जो हमारी क्लास ट्वेल्थ के अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, कुछ क्वेश्चंस आएंगे इनमें से, वो आप देख लीजिएगा कितने नंबर के आएंगे, और आपको समय रहते हुए बता दिया जाएगा।
कितने नंबर का है? कितने नंबर का है ये?
ठीक है, अभी नहीं बताएंगे, अदरवाइज आपका ये फ्लो टूट जाएगा। तो बच्चों इसका बेसिक कंसेप्ट जो है वो समझने से पहले मैं आपको इलेवेंथ क्लास का थोड़ा सा बेसिक करवा देता हूँ। ठीक है, पूरा तो नहीं करवा पाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि सेट क्या होता है। चलो यही बता दो, सेट हिंदी में कहते हैं इसको समुच्चय।
समुद्र।
क्या होता है सेट
किसी नम
दो का पेयर।
बताओ?
वो ग्रुप को सेट कहते हैं।
हाँ सर। सर दो के पेयर को नहीं कहते?
नहीं।
मतलब सर जो करने
The collection of well defined objects,
Hindi means
आंकड़ों का सुपरिभाषित, सुपरिभाषित आंकड़ों का संग्रह। अगली बात समझ, जैसे अपने बात करें कि अभी अपने क्लास के अंदर कौन कौन बैठे हैं, जैसे बात कर लिया रोहित,
है ही नहीं।
समीर, पुनीत,
है ही नहीं।
संजय
दो तो लिखे हुआ है।
और ऋतिक, ठीक है, और भी जो है इनमें से कुछ लिख लिए मैंने। और अगर हम इनको एक रोस्टर में बंद कर दें, ये जो मंजिला ब्रैकेट बोलते हो आप, इसको अगर रोस्टर, इसको रोस्टर बोला जाता है बच्चे, रोस्टर में बंद कर दे तो इसे क्या कहा जाता है? सेट कहा जाता है, समुच्चय कहा जाता है। ठीक है, आगे बात समझ। किसी भी डेटा को सुपरिभाषित होना चाहिए, यानी इनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये क्या है।
और बॉक्स में बंद करेंगे।
हाँ, बॉक्स नहीं है ये, ये रोस्टर है, रोस्टर बोला जाता है इसको। आगे बात समझ, जैसे वीडियो में रोस्ट करते हैं ना, वैसे ये रोस्टर है, हिंदी में भी इसको रोस्टर ही कहेंगे।
हिंदी में? हिंदी में कहते हैं इसको। रोस्टरी
हाँ ठीक है, आगे बात समझ। वैसे तुम मंजिला ब्रैकेट बोलते हो। जैसे अगर अपने बात करें प्राकृत संख्याओं के समुच्चय को ऐसे लिखा जाता है, ध्यान से देख लेना, प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर्स के सेट होता है, एन से डिनोट किया जाता है, इसकी डिजिट्स आपको पता है one two three four and so on infinite.
मजे लेने वाले
ठीक है, ये प्राकृत संख्याओं का हो गया। होल नंबर का डब्ल्यू से शो कर दो, zero one two three dash dash dash. Integer का जो होता है बच्चों वो जेड से डिनोट किया जाता है। ठीक है, इंटीजर यानी पूर्णांक, जैसे माइनस थ्री, माइनस दो, माइनस एक, zero, one two three dash dash dash.
इनको जब रोस्टर में बंद कर देते हैं ना तो इसको क्या बोल दिया जाता है? सेट बोल दिया जाता है, समुच्चय बोल दिया जाता है। ठीक है, जैसे आपके बैग में कौन कौन सी किताबें हैं, जैसे अगर मैं बात करूँ एक गणित विषय की है, एक केमिस्ट्री की है, क्या कहते हैं हिंदी में, रसायन विज्ञान,
Physics
एक मान लो फिजिक्स की है, भौतिक विज्ञान। ठीक है, तो इन्हें हमने इस रोस्टर में बंद कर दिया और बीच में कोमा लगा दिया, तो ये क्या हो गया बच्चों, एक समुच्चय बन गया। ठीक है, गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, इनके बीच में क्या लगाना है आपको, कोमा लगाना है। और ये जो है इसके अवयव है, ये क्या है इसके अवयव, अवयव माने एलिमेंट्स। आगे बात समझ, सेट समझ गए आप क्या होता है अच्छी तरीके से, यानी वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं उनको एक रोस्टर में बंद कर दिया जाए तो उसे बोला जाता है बच्चों सेट।
yes sir.
ठीक है, अब अपने बात करेंगे कि ऑर्डर्ड पेयर क्या होता है। क्या ऑर्डर्ड पेयर, क्रमित युग्म, क्रमित युग्म। ठीक है, इसको समझने के लिए आपको एक एग्जाम्पल की जरूरत है, तो मैं उस एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाता हूं, ध्यान से देखिएगा। जैसे बच्चों कोई सेट ए है और ये सेट है बच्चों बी। सेट को जब हम सेट की मैपिंग कर देते हैं, मैपिंग, मैपिंग का मतलब समझो, मैपिंग का मतलब है कि उसका अपने ऐसे ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कर दिया। ठीक है, इधर मैं एन के एलिमेंट लिख देता हूं कुछ, इधर मैं ये सेट ए है और ये सेट क्या है बी। अब ये एन समझो क्या है, मैं कहता हूं कि ये एक function है जो ए से बी में डिफाइन है, ए से बी में डिफाइन है, सेट ए, सेट ए से सेट बी में डिफाइन है। या अगर हम ऐसे कहें कि कोई function है, सी ए बी हटा देता हूं, ध्यान से सुनो, कोई एक function है जो एन से एन में डिफाइन है, एन से एन में डिफाइन है, और इनके बीच में जो relation है, relation, relation या संबंध, उसे अपने आर से डिनोट करते हैं। ये संबंध इस प्रकार है कि x कोमा वाई, जहां y बराबर जो है बच्चों वो एक्स स्क्वायर है, ठीक है, और x comma y belongs to क्या है बच्चों, नेचुरल नंबर है। अब ध्यान से सुनो इस बात का मतलब क्या है। ये मैंने एक relation लिखा है, संबंध लिखा है। इस बात का मतलब ये है, n है ये, ये क्या है n, n यानी प्राकृत संख्याएं, नेचुरल नंबर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, डैश डैश ऐसे चलता जाएगा। और इनके बीच में जो बच्चों function है एफ, जो function है एफ, वो क्या है function? y बराबर एक्स स्क्वायर है। y बराबर क्या बच्चों? X square. सारे के सारे x तो इसमें से लिए जाते हैं, x इसमें से x लिए जाते हैं सारे के सारे, याद रखना, और ये सारे के सारे y आते हैं, ठीक है। लेकिन वो कह रहा है कि ये भी नेचुरल नंबर का सेट है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह ऐसे चलता जा रहा है। अब इसके जो क्रमित युग्म होंगे या ऑर्डर्ड पेयर जो होंगे relation के, वो आपको पता चल गया कि क्या होंगे, पता चल गया। X एक रखोगे तो बच्चों क्या आएगा? एक। X दो रखोगे तो क्या आएगा? चार। X यहाँ पे दो रखेंगे तो आपको पता चल गया x एक रखा तो आंसर आया एक, x दो रखा तो आंसर कितना आया? चार। ऐसे ही x तीन रखोगे तो आंसर क्या आएगा? नौ। ऐसे ही x चार रखोगे तो आंसर आएगा बच्चे सोलह। ऐसे सभी के लिए हमारे पास क्या आंसर आ रहे हैं? तीन के लिए आ रहा है बच्चों नौ, ऐसे चार के लिए हमारे पास आंसर आ जाएगा सोलह, पाँच के लिए पच्चीस, छह के लिए छत्तीस, सभी के लिए आंसर आ जाएगा, ठीक है।
तो ये वो क्या चीज़ है?
आगे बात समझ।
ये क्या चीज़ है? X comma Y
X comma y belongs to N का मतलब है कि आपको x और y हमेशा n से लेना है प्राकृत संख्याओं से, ठीक है। अब देखो ये कितने होते हैं, जैसे n होता है प्राकृत संख्याओं का समुच्चय, नेचुरल नंबर वन टू थ्री फोर, ठीक है, अभी लिख के दिखाया था ना। N होता है बच्चों one two three four dash dash तक। फिर आता है होल नंबर, इनको कहते हैं पूर्ण संख्याएं, इसमें जीरो इंक्लूड हो जाता है।
ज़ीरो.
इसके बाद बच्चों इंटीजर पूर्णांक, इसमें माइनस और प्लस वाले दोनों होते हैं, माइनस तीन माइनस दो माइनस एक डैश डैश इधर भी चल रहा है, zero one two three dash, साथ के साथ नोट कर सकते हो आप, ठीक है, ठीक है।
Minus.
इसके बाद क्या होता है बच्चों, इसके बाद आते हैं हमारे पास क्यू। क्यू कहते हैं, अपने ध्यान से पहले समझ लो, क्यू कहते हैं परिमेय संख्याओं को, पी बटा क्यू रूप में जो होती है, परिमेय या रैशनल भी बोलते हैं अपने इनको, ठीक है। तो ये कौन कौन सी होगी अपने पास, सारी की सारी होगी वैसे तो, जैसे थ्री बाई फोर होगी माइनस वाली, प्लस वाली, जीरो वन टू थ्री, ये भी सारी की सारी क्या है, रैशनल ही है, क्योंकि जीरो को जीरो बटा एक लिखा जा सकता है, तो रैशनल हो गया, ठीक है।
Sir zero क्यों आई?
अब ये ना, ये जो क्यू है इसको भी तीन तरीके से लिखा जा सकता है। क्यू प्लस का मतलब है सारे पॉजिटिव, क्यू नेगेटिव का मतलब है सारे नेगेटिव, और एक और लिखा जाता है क्यू जीरो। क्यू जीरो का मतलब है जीरो को छोड़ के सारी की सारी। क्यू जीरो का मतलब ये नहीं है कि जीरो लेना है, क्यू जीरो का मतलब क्या है, जीरो को छोड़ के सारी की सारी लेनी है, ठीक है। इसके हाँ, इसके बाद बच्चों हमारे पास आ जाता है इरेशनल नंबर, ठीक है, अपरिमेय संख्या, जैसे root two, root three, root five ऐसा।
प्लस माइनस दोनों?
इन सभी को हम कहते हैं क्या, वास्तविक संख्याएं, उसे रियल नंबर बोला जाता है, रियल नंबर।
आगे बात समझ। रियल नंबर को जब अपने डिनोट करेंगे आर से तो वहाँ पे स्पेशल मेंशन करेंगे कि वो रियल नंबर है। यहाँ पे आर किसको डिनोट कर रहा है? relation को, संबंध को, कि ये जो सेट है इसके एलिमेंट इस सेट के एलिमेंट से किस प्रकार संबंध रखते हैं, वो संबंध क्या है? ये है। वो संबंध क्या होता है? संबंध एक नियम होता है, संबंध एक नियम होता है कि वो एक, एक समुच्चय के अवयव दूसरे समुच्चय के अवयवों से संबंध तो रखते हैं, लेकिन क्या संबंध रखते हैं, कैसे रखते हैं, उसका कारण क्या है? वो कारण हमेशा कोई ना कोई जो इक्वेशन होती है उस कारण को बच्चों हम क्या कहते हैं? function कहते हैं, फलन बोला जाता है। आगे बात समझ। फलन आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो, आपने नाइन्थ क्लास में इक्वेशन नहीं पढ़ते थे, पी एक्स बराबर थ्री एक्स की क्यूब माइनस चार एक्स स्क्वायर प्लस फाइव एक्स, ये सारे के सारे function है कि y जो है डिपेंड करता है x की वैल्यू पुट करते रहते हैं, y की वैल्यू आती रहती है। आगे बात समझ, ये सारे के सारे हमारे पास क्या है? फंक्शंस है। तो ये इनको ऑर्डर्ड पेयर बोला जाता है। ये क्रमित युग्म है कि x का मान रखने पर y का जो मान आया उसको एक ब्रैकेट में रख दिया और ये सारा का सारा क्या बन गया? क्रमित युग्म बनते गए, जो आंसर आते गए। और ये जब एक रोस्टर में भी रख दिए जाते हैं कोमा लगा के, तो उसे क्या लिखा जाता है बच्चों? संबंध लिखा जाता है, relation. इस समुच्चय का इस समुच्चय के अवयवों के साथ कैसा relation है, ये हमने ये डिनोट कर दिया। आगे बात समझ, आप इसे नोट कर लो, ये जो एग्जांपल है इसे देखो बच्चों, हमने क्या पढ़ा अभी, क्या पढ़ा है अभी? relation क्या होता है, समझ गए? relation क्या होता है? relation एक नियम है या एक फॉर्मूला है जिसके तहत सेट ए सेट बी से संबंध रखता है। कोई एक समुच्चय दूसरे समुच्चय से क्या रखता है? संबंध रखता है, जिस नियम द्वारा उसे क्या कहते हैं? उसका relation कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं types of relation. Types of relation, संबंधों के प्रकार। संबंध कितने प्रकार के होता है? पहला है रिफ्लेक्सिव। क्या है बच्चे? रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव कहते हैं स्वतुल्य को, हिंदी में कहते हैं स्वतुल्य। रिफ्लेक्सिव स्वतुल्य, स्वतुल्य यानी खुद के बराबर, ठीक है। एक बार मैं आपको लिख के दिखा देता हूं, उसके बाद मैं एक एग्जांपल बताऊंगा, आपको एक सेकंड में सारा का सारा समझ आ जाएगा, ठीक है। स्वतुल्य का मतलब है कि कोई एक संबंध है जो सेट ए पर डिफाइन है, समुच्चय ए पर डिफाइन है, यानी उस, उस संबंध के जो आपको एलिमेंट्स लेने हैं वो सेट ए से लेने हैं, ठीक है। और आपके जो आंसर आएंगे वो भी सेट ए वाले ही आने चाहिए। आगे बात समझ, एक relation है जो सेट ए पर डिफाइन है, इस बात का मतलब ये है कि आपको एक्स की वैल्यू भी सेट ए से लेनी है और आपके जो आंसर आए वो भी सेट ए वाले ही आने चाहिए, कोई दूसरे नहीं आने चाहिए, ठीक है। तो मैं कह रहा हूं कि अगर कोई एक एलिमेंट है जो सेट ए में है, ए बिलोंग्स टू अगर ए है, ए एम्प्लाइज अगर ए है, तो बच्चों ए कोमा ए भी relation में होना चाहिए। किसमें होना चाहिए? relation में। जो अपने relation वाला सेट बनाते हैं ना अपने, जैसे ए के अंदर कोई एलिमेंट है तो ए कोमा ए relation में होना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो अपने कह देंगे कि वो जो relation है कैसा है, रिफ्लेक्सिव है। सो relation is reflexive, अगर ऐसा होगा तो। अगर नहीं होगा तो हम कह देंगे नहीं है रिफ्लेक्सिव, बात खत्म। अतः संबंध स्वतुल्य है, ठीक है। सेकंड होता है बच्चे रिफ्लेक्सिव के बाद सिमेट्रिक। सिमेट्रिक को हिंदी में कहते हैं बच्चों सममित। क्या कहते हैं? सममित। अब इसका मतलब समझो ध्यान से। दो एलिमेंट है जो ए के अंदर है, इफ यदि ए कोमा बी अगर relation में है, जैसे ए कोमा बी relation में है, जैसे ए कोमा तीन है relation में, तो बी कोमा ए भी relation में होना चाहिए। Then तब बी कोमा ए भी relation में होना चाहिए। जैसे एक कोमा तीन है अगर relation में, एक और तीन में कोई relation है ना, तो तीन और एक में भी वही relation होना चाहिए। दो और चार में कोई relation है तो चार और दो में भी वही relation होना चाहिए। एक बार लिख रहा हूं, एग्जाम्पल से समझेंगे ना तब समझ आएगा, ठीक है। थर्ड, इसके बाद आता है बच्चों ट्रांजिटिव। क्या आता है? ट्रांजिटिव, हिंदी में कहते हैं संक्रामक। क्या कहते हैं? संक्रामक। संक्रामक का मतलब है ए बी सी कोई तीन एलिमेंट है। ऐसा नहीं है कि समुच्चय ए में तीन ही है, समुच्चय में बहुत सारे हैं, कितने भी हो सकते हैं। वो कह रहा है अगर ए कोमा बी अगर relation में है और बी कोमा सी अगर relation में है, इफ ए कोमा बी और बी कोमा सी relation में है, तब ए कोमा सी भी relation में होना चाहिए। ट्रांजिटिव या संक्रामक सोचो क्या होता है। ट्रांजिटिव का मतलब ट्रांजिशन होना, एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में relation का बनना। संक्रामक किसी भी चीज का संक्रमण होना, ठीक है। ए और बी में जो relation है बी और सी में भी होना चाहिए और ए और सी में भी होना चाहिए, यानी ए और सी में, ए से बी में या बी से सी में, ए और ए से सी में। तो ये अगर ऐसा पॉसिबल है उस relation में तो हम क्या लिख देंगे, so function is, so relation is transitive, अतः दिया गया संबंध संक्रामक है।
आगे बात समझ? तो आप इसे नोट कर लीजिए, ये रूल है और अभी अपने एग्जाम्पल करेंगे उससे चुटकियों में समझ आ जाएगा आपको। जो अपने करते हैं पहला क्वेश्चन। पहले क्वेश्चन के अंदर आप सब कुछ समझ जाओगे। रिफ्लेक्सिव क्या होता है, सिमेट्रिक क्या होता है, ट्रांजिटिव क्या होता है, स्वतुल्य, सममित, संक्रामक। तो आपको एक अलग से एग्जांपल देने की जरूरत नहीं है, क्वेश्चन का क्वेश्चन हो जाएगा और आप समझ भी जाओगे सब कुछ, ठीक है। तो बच्चों 1.1 अब अपने स्टार्ट कर चुके हैं। 1.1 एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ो आप। 1.1 एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में बच्चों हमें कह रहा है determine whether each of the following relations are reflexive, symmetric and transitive. वो पूछ रहा है कि ये स्वतुल्य, सममित और संक्रामक कौन कौन से हैं इनमें से। तो अपने फर्स्ट लिखते हैं बच्चों। फर्स्ट वो कह रहा है कि सेट क्या दे रखा है आपको, ये one two three four dash dash कहाँ तक, 14 तक, ठीक है।
चौदह।
और relation आर जो है बच्चों वो क्या दे रखा है, नियम क्या है, एक्स कोमा वाई जो क्रमित युग्म है, ऑर्डर जो पेयर है वो किसके इक्वल है, थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो, इस नियम को फॉलो करता है। और x comma y belongs to क्या है, ए, ठीक है। उसने लिखा नहीं लेकिन वो कह रहा है कि एक्स वाई आपको इस ए में से लेने हैं। ये थ्री एक्स माइनस वाई बराबर जीरो है, क्या मैं इसको वाई बराबर तीन एक्स लिख सकता हूँ?
ये क्या चीज़ है? ऐसा। ये आर क्या चीज़ है?
संबंध है, ये जो एलिमेंट्स है ना इनमें आपस में संबंध है वाई बराबर तीन एक्स।
ये।
अभी मैं करूंगा तब समझ आ जाएगा। पहले ये जो relation है ना बच्चों आर, इसके मैं एलिमेंट लिख रहा हूं, ध्यान से देख लेना, बिल्कुल आसान है, सबसे नकली यही है।
इसमें वाई क्या बनेगा?
वही तो मैं करूंगा तब समझ आएगा ना। जैसे मैं अगर यहां से इस सेट से एक पुट करूंगा एक्स की जगह तो वाई कितना आ गया, तीन एकम तीन, क्या तीन इसी सेट का है?
तीन।
है, कोमा। अगर मैं दो पुट करूं तो दो तीय छः, तीन पुट करूं तो तीन तीय नौ, चार पुट करूं तो चार तीय बारह, चार पुट किया चार तीय बारह। अगर मैं पांच पुट कर दूं तो पांच तीय पंद्रह, पंद्रह है ही नहीं इसमें, नहीं है ना। इस बात का मतलब है ये रूल अगर इस सेट पे लगाया जाए तो हमारे पास चार एलिमेंट आएंगे, एक कोमा तीन आएगा, दो कोमा छः आएगा, तीन कोमा नौ आएगा, चार कोमा बारह आएगा। आगे बात समझ। अब अपने चेक करते हैं बच्चों, पहला टॉपिक क्या था, रिफ्लेक्सिव, रिफ्लेक्सिव स्वतुल्यता। आगे बात समझ, रिफ्लेक्सिव स्वतुल्यता क्या कहता था रूल, अगर कोई अवयव ए में है तो ए कोमा ए भी क्या होना चाहिए, relation में होना चाहिए, relation में होना चाहिए। इस बात का मतलब ये था कि जैसे इसके अंदर कितने सारे अवयव है, जैसे वन बिलोंग्स टू ए है तो क्या वन कोमा वन आर के अंदर है?
वन कोमा वन दिख रहा है तुमको आर के अंदर? नहीं दिख रहा ना। जैसे टू इसमें है तो टू कोमा टू है इसमें, नहीं है ना।
नहीं है।
थ्री इसमें है लेकिन थ्री कोमा थ्री है इसमें। सारे होने जरूरी है तभी रिफ्लेक्सिव होगा। इसमें जितने एलिमेंट है ना उन सभी के लिए one comma one, two comma two, three comma three, four comma four, fourteen comma fourteen तक सारे इस relation में होने चाहिए थे, लेकिन नहीं है। वन कोमा वन relation में नहीं है, नॉट बिलोंग्स टू है। दिस मीन्स ये function रिफ्लेक्सिव नहीं है, सॉरी relation रिफ्लेक्सिव नहीं है। So relation is
Not
not reflexive. Hindi में लिख देना, अतः दिया गया संबंध स्वतुल्य नहीं है। आगे बात समझ। दूसरी चीज क्या चेक करते हैं, सिमेट्रिक, सममित। सिमेट्रिक क्या कहता है, रूल कहता है कि अगर ए और बी दो एलिमेंट है ए के, और ए कोमा बी अगर आर के अंदर है, अगर इफ ए कोमा बी अगर आर में है तो बी कोमा ए भी आर में होना चाहिए, बी कोमा ए भी आर में होना चाहिए। जैसे एक कोमा तीन है आर के अंदर,
नहीं
वी हैव, बस आ रहा है ना तुमको समझ, समझ आ गई कहानी। एक कोमा तीन तो आर में है बच्चों, बट तीन कोमा एक आर में है क्या, नहीं है।
नहीं सर।
तो क्या लिख दोगे, so relation is not symmetric, अतः दिया गया, अ, संबंध सममित नहीं है। समझ आ गई बात। इसके बाद ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव यानी संक्रामक। संक्रामक का मतलब है ए कोमा बी अगर आर में है और बी कोमा सी भी आर में है
होना चाहिए।
तो ए कोमा सी आर में होना चाहिए, मस्ट बी, ठीक है। ए कोमा तीन है, फिर तीन से देखो जहां पे खत्म किया वहां से तीन कोमा नौ है, लेकिन क्या ए कोमा नौ है, नहीं है ना।
नो
ए कोमा तीन है बच्चों आर में, वी हैव एक कोमा तीन आर में है, तीन कोमा नौ भी आर में है, बट एक कोमा नौ बच्चों आर में नहीं है, अतः दिया गया संबंध संक्रामक नहीं है।
फेवरा नो ए कोमा सी
So the given relation is not transitive. आगे बात समझ, इतना ही गेम था बस। आपको relation बनाना आना चाहिए, क्वेश्चन दिया ही होगा, वहां से relation के एलिमेंट्स बनाएंगे और ये तीनों चीजें चेक कर लेंगे। जो होगा कह देंगे है, जो नहीं होगा कह देंगे नहीं है, बस बात खत्म, ठीक है। नोट करो इसे। देखो बच्चों इसका सेकंड पढ़ो, फर्स्ट का सेकंड है हमारे पास कि relation R in the set of natural numbers. अब वो क्या कह रहा है, नेचुरल नंबर के सेट पे संबंध परिभाषित है, किस पे, प्राकृत संख्याओं पे।
ओके।
और संबंध के एलिमेंट क्या है, एक्स कोमा वाई, जहां y बराबर क्या है बच्चों, x प्लस में फाइव, और कंडीशन क्या दी है, x छोटा है किससे, चार से। देखो ध्यान से, मैं इसके एलिमेंट लिख रहा हूं, ध्यान से देखो। x एक रखा तो कितना आ गया, छः, दो रखा तो सात, तीन रखा तो आठ, चार रख नहीं सकता, उसने कहा x छोटा है किससे, चार से, तो ये रख दिया।
सात आठ
क्या एक कोमा एक है relation के अंदर, जैसे एक अपने जो रख रहे हैं ये एक, ठीक है, ये एक एन में तो है, इसमें डिफाइन है एन में प्राकृत संख्या में, एक इसमें तो है प्राकृत संख्या में, लेकिन एक इसके अंदर है नहीं है ना, एक कोमा एक, सॉरी एक कोमा एक।
नहीं है। नहीं।
स्वतुल्य या रिफ्लेक्सिव क्या कहता है, अगर ए बिलोंग्स टू ए है तो यहाँ पे ए बिलोंग्स टू ए है तो a comma a belongs to R होना चाहिए। जैसे वन बिलोंग्स टू है बच्चों, यहाँ पे ए की जगह क्या है, नेचुरल नंबर का सेट है। जैसे अगर मैं बात करूं वन बिलोंग्स टू है नेचुरल नंबर के सेट से, लेकिन वन कोमा वन relation में है नहीं है, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। अब ध्यान से देखो, ए कोमा बी दोनों के दोनों ए के अंदर है। इस बात को ऐसे समझो, एक कोमा छः तो है relation में, एक कोमा छः है ना relation में, तो क्या छः कोमा एक है, नहीं है, तो ये
छः को एक नहीं है। नहीं है।
सिमेट्रिक नहीं है, सममित नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं एक कोमा छः है, लेकिन छः से कोई स्टार्ट हो रहा है, नहीं हो रहा।
नहीं।
दो कोमा सात है, सात से कोई स्टार्ट हो रहा है, नहीं है। तीन कोमा आठ है, आठ से कोई स्टार्ट हो रहा है, नहीं हो रहा, तो इस पे ये तीसरे वाला तो अप्लाई होता ही नहीं, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं है।
नहीं।
आगे बात समझ, संक्रामक भी ये नहीं है। तो ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। इसके थर्ड पे, थर्ड पे आओ। थर्ड क्या कह रहा है बच्चों, सेट ए क्या है, one two three four five six, और relation क्या कह रहा है, आर। क्या नियम है, रूल किसको फॉलो कर रहा है, y is, ध्यान से समझ लेना, y is divisible by by x। Hindi में क्या लिखा है, Y भाज्य है x से।
एक्स से
इस बात का मतलब समझो ध्यान से, मैं relation लिख रहा हूं ध्यान से, आराम से समझना।
दो का बाजू चार।
मैंने लिखा y मैं ले रहा हूं, x और y मेरे पास ये एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, इनमें से x और y लेने हैं इस तरीके से कि y भाज्य है x से, y is divisible by x। जैसे मैंने y अगर वन लिया तो मुझे ये बताओ क्या वन वन से डिविजिबल है, है ना?
Yes sir.
अगर मैं टू लूँ तो टू टू से भी है, three लूँ तो थ्री से भी, four comma four, five comma five और सिक्स कोमा सिक्स, ये सभी इस रूल को फॉलो कर रहे हैं।
Yes
सिक्स कोमा सिक्स तक ही क्यों लिए? क्योंकि छः तक ही एलिमेंट है, कर रहे हैं फॉलो।
yes sir.
अब मुझे ये बताओ, जैसे दो किस किस से भाज्य है? एक से भाज्य है ना, दो में एक का भाग जाता है और भी जाएगा, पहले अपने बात कर रहे हैं।
इसके आगे भी जाएगा।
दो में एक का भाग जाएगा, तीन में भी एक का भाग जाएगा, चार में भी एक का भाग जाएगा, चार देखो y को देना है x से भाग, इसलिए y वाला पहले बता रहा हूं तुमको।
चार में पाँच में
पांच में भी एक से भाग जाएगा, ठीक है, छह में भी एक का भाग जाएगा। आगे बात समझ। अब आपको ये बताना है कि दो में किस किस का भाग जाएगा, है?
चार चार छः।
दो में एक का जाएगा, ठीक है, और दो में दो का जाएगा, यानी दो कोमा दो और एक कोमा दो आगे आगे। अब तीन में किसका जाएगा? एक तो एक का जाएगा, वो तो आ गया एलिमेंट, आया नहीं क्या, एक कोमा तीन आ गया।
दो में चार का नहीं जाएगा।
और तीन में दो में चार का नहीं जाता, चार में दो का भाग जाता है, दो में चार का नहीं जाता ना, एक बटे दो बनेगा वो तो, ठीक है। अब चार में किस किस का जाएगा? चार में एक का जाएगा, ये आ गया, और चार में बच्चों दो का भी जाएगा, चार में चार का जाएगा वो तो ये रहा। अब पांच में एक का जाएगा सिर्फ, वो ये रहा, पांच में पांच का जाएगा वो ये रहा, छह में छह में एक का जाएगा वो ये रहा, कहाँ गया, ये रहा, और छह में दो का भी जाएगा, छह में तीन का भी जाएगा, और छह में छह का भी जाएगा।
और दो का तीन का और तीन का भी
तो ये एलिमेंट बन गए बच्चों हमारे पास इस relation के, इनके अलावा और कोई एलिमेंट नहीं बनेगा, हमें सारे के सारे एलिमेंट लिखने होते हैं। समझ आ गई बात? अब तुम खुद बताओ मुझे, इस सेट ए में एक दो तीन चार पाँच छः है, है ना?
ये पहला तो है।
तो क्या एक कोमा एक, दो कोमा दो, तीन कोमा तीन, चार कोमा चार, पाँच कोमा पाँच, छः कोमा छः है ना relation के अंदर? समझ रहे हो ना बात को, फीलिंग आ रही है ना? One, one comma two comma three comma four comma five comma six, ये सारे के सारे किस में है? सेट ए में है। तो one comma one belongs to R है, two comma two belongs to R है, three comma three belongs to R है, four comma four belongs to R है, five comma five belongs to R है, six comma six belongs to R है।
आ रहा है। सर लेकिन इसमें ना मतलब sir ये लेकिन ये एक
आगे बात समझ। अतः दिया गया फलन रिफ्लेक्सिव है, स्वतुल्य है, so the given function is reflexive.
लेकिन ये एक एक को छः है, ये दो कोमा चार है।
क्या?
ये लिखा हुआ है ना इसका सर
हाँ क्या इसका? तो वो तो पहले अपने स्वतुल्य पे बात कर रहे हैं ना, पहले यही केस देखेंगे सारे के सारे, पहले इस पे बात हो रही है।
ये
ये तो एलिमेंट निकाल लिए, अब जो अपने को चाहिए सिर्फ उस पर कंसर्न करेंगे ना। अब इसको देखना थोड़ी स्टार्ट कर देंगे इसका क्या होगा इसका क्या होगा, तेरे को क्या मतलब है किसका क्या होगा, तेरे को अपना रूल चेक करना कि फॉलो कर रहा है या नहीं कर रहा। आगे बात समझ? तो स्वतुल्य है, ये रिफ्लेक्सिव है। अब ध्यान से देखो, अब A comma B belongs to अगर आर होता है तो B comma A belongs to R होना चाहिए। इसको ऐसे चेक किया जाता है, ध्यान से देखो,
हाँ ये भी।
इधर आओ, सबसे अलग ही एलिमेंट ये ए कोमा दो है, तो चेक करो दो कोमा एक है क्या? नहीं है ना, नहीं है ना। ए कोमा दो तो बच्चों है बिलोंग्स टू आर, बट दो कोमा एक not belongs to R, two comma one not belongs to R है। क्यों नहीं है? इसके पीछे रीजन तो ये था कि y में अगर x का भाग दे रहे हैं तो x में भी y का जाए, ये जरूरी थोड़ी होता है। तो two comma one not belongs to R है, तो आप क्या लिख दोगे? So given relation is not symmetric, अतः दिया गया संबंध सममित नहीं है। अगली बात समझ, यूज हो गया ना। अब चेक करो, A comma B, B comma C, A comma C होना चाहिए। ध्यान से देखो, ये ए कोमा दो है, अब दो से कौन स्टार्ट हो रहा है? हो रहा है कोई? दो कोमा चार, तो ए कोमा चार है क्या?
और चार का
चेक करो, ये रहा।
है नहीं है।
अब इसको सभी को चेक करना पड़ेगा one by one. One comma three है, थ्री पे कोई स्टार्ट हो रहा है, थ्री कोमा सिक्स है, तो क्या वन कोमा सिक्स है? है। ये हो गया check. One comma four, one comma four है, फोर से कोई स्टार्ट हो रहा है? नहीं हो रहा।
नहीं है।
वन कोमा फाइव, फाइव से कोई स्टार्ट हो रहा है?
सर ऊपर हो रहा है एक और।
नहीं हो रहा। कौन सा? हाँ, ये वन कोमा फोर है, फिर फोर से फोर कोमा फोर है, तो वन और फोर भी तो है, फिर से यही यही पहुँच गए ना, पहुँचे यही है। समझा या नहीं समझा?
समझ गए
वन कोमा फाइव है, फाइव से कोई स्टार्ट नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, यही हो रहा है।
हो रहा है। फाइव इंटू फाइव
हाँ, तो वही आ गया दोबारा घूम फिर के। वन कोमा सिक्स है, सिक्स से कोई स्टार्ट नहीं हो रहा, टू कोमा फोर है और फोर से कोई स्टार्ट हो रहा है, यही हो रहा है सिर्फ। फिर, फिर से टू कोमा फोर भी है ही, ठीक है जी। टू कोमा सिक्स है, सिक्स से और कोई स्टार्ट नहीं हो रहा, ये जो हो रहा है ये सिक्स कोमा सिक्स है, फिर से टू कोमा सिक्स तो आई, ऐसे ही है। तो सारे के सारे हैं ना। यहाँ पे ऐसे लिख देंगे फॉर ऑल एलिमेंट्स या for all A comma B comma C belongs to A, we have A comma B belongs to R, B comma C belongs to R and A comma C belongs to R. So given relation is transitive. अतः दिया गया संबंध कैसा है बच्चों? संक्रामक है। आगे बात समझ? तो इस तरीके से आप इन्हें कर सकते हो। ये नहीं है और ये है। आगे बच्चों फोर्थ पढ़ो बच्चों इसका।
ठीक है।
X comma Y किसमें डिफाइन है? जेड पे डिफाइन है बच्चों। जो relation है वो किस पे डिफाइन है? जेड, जेड यानी पूर्णांक, इंटीजर्स, इंटीजर्स। क्वेश्चन पढ़ ले।
ये पढ़ पढ़ रहा हूँ। समझ जाए।
relation के जो एलिमेंट है वो किस प्रकार कह रहा है? एक्स कोमा वाई है, और जहाँ x minus y is an integer, यानी दोनों का अंतर क्या है बच्चों? एक पूर्णांक है। अब इस चीज को समझने के लिए आपको ये बात समझनी है, जैसे मैं यहीं से प्रूफ करके दिखाऊं, बिना डिजिट्स के प्रूफ करके दिखाता हूं, ध्यान से देखो। X minus y, x belongs to Z के लिए मैं रिफ्लेक्सिव चेक कर रहा हूं। X comma x we have x minus x relation. Relation क्या कह रहा है कि दोनों का डिफरेंस इंटीजर होना चाहिए, तो x minus x क्या आएगा? जीरो आएगा। X minus x क्या होता है? जीरो होता है, और जीरो क्या एक इंटीजर है? जीरो is an integer. जैसे तुम इंटीजर से दो लिया तुमने एलिमेंट दो, तो दो कोमा दो में ये रूल फॉलो हो रहा है। दो अगर पूर्णांक है, if two is an integer, तो क्या दो माइनस दो भी एक इंटीजर ही आएगा? दो माइनस दो से या x minus x से हमेशा जीरो ही आएगा, और जीरो इंटीजर है।
जीरो आएगा।
इस बात का मतलब है ये function रिफ्लेक्सिव है, यानी जब भी आप इंटीजर का कोई एलिमेंट लोगे तो उसका खुद के साथ जब डिफरेंस फाइंड करोगे तो वो भी एक इंटीजर आएगा ही आएगा, पूर्णांक आएगा ही आएगा। समझ गए बात को? समझे?
सर अगर दो माइनस तीन हो
अलग तो लेना ही नहीं। रूल क्या कह रहा है? A comma A belongs to R होना चाहिए। समझ गई बात को? अब आओ इधर देखो, we have x minus y is an integer, x minus y एक इंटीजर है, तो बताओ y minus x भी इंटीजर होगा क्या?
नहीं होगा।
होगा ना।
होगा।
दो में से तीन गया या दो में से एक गया तो एक आया, एक इंटीजर है, पूर्णांक है।
हाँ।
एक में से दो जाएगा तब माइनस एक आ गया, लेकिन है तो वो भी इंटीजर, माइनस के फर्क पड़ने से इंटीजर की प्रॉपर्टी थोड़ी चेंज होगी, है तो इंटीजर ही। तो y minus x is also integer. तो यही रूल कहता था a comma b अगर आर में है तो b comma a भी तो आर में होना चाहिए। तो यहां से हमारे पास x comma y अगर आर में आ गया तो y comma x भी तो आर में आ गया, तो अपने क्या कह देंगे? सो function is symmetric, ठीक है, यानी सिमेट्रिक भी है, सममित भी है। अब अगर अपने बात करें कि x minus Y अगर एक इंटीजर है
तो वाई माइनस एक्स भी है।
और y minus Z भी है, तो बताओ x माइनस जेड भी होगा क्या?
Yes sir.
होगा ना? एक दो तीन ये डिजिट ले ली, एक माइनस दो है, दो माइनस तीन है, तो तीन माइनस एक माइनस तीन भी तो होगा।
एक
तो x minus z is an integer also. आगे बात समझ? तो इस तरीके से ये तीनों ही है, स्वतुल्य भी है, सममित भी है, संक्रामक भी है। आइए आप सभी को बात समझ, इसे नोट कर लो, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन पढ़ो सभी। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है कि एक आर है जो रियल नंबर के सेट पे डिफाइन है। जो relation है बच्चों, संबंध किस पे डिफाइन है? वास्तविक संख्याओं के समुच्चय पे, रियल नंबर पे।
आप फिफ्थ क्लास में कौन सा करा रहे हो?
पांचवा।
पाँच है।
पहले का पांचवा है।
पहले का पाँच आ जाओ।
पहले का पांचवा देखो, पहले का पांचवा वैसे ही वर्बली करा देता हूं। पहला आर है बच्चों हमारे पास, X and Y work at the same place, ठीक है। संबंध क्या है?
अच्छा।
एक्स और वाई एक ही जगह पे काम करते हैं, ठीक है।
मान भी एक ही देते हैं। मान भी एक ही देते हैं।
एक्स और वाई, अब ये है ना रियल लाइफ से रिलेटेड एग्जांपल है। जैसे एक्स और वाई, जैसे मैं, जैसे राम और श्याम एक ही ऑफिस में काम करते हैं, तो पहले अपने चेक करेंगे रिफ्लेक्सिव। तो राम का राम से संबंध चेक करना है, क्या राम वही काम कर रहा है जहां राम ही काम कर रहा है? कर ही रहा है। राम वही काम कर रहा है ना जहां राम ही काम कर रहा है। एक्स वही काम कर रहा है ना जहां एक्स कर रहा है, कर रहा है ना। राम और राम तो सेम ही है, तो X comma X belongs to है ना आर.
ये शाम भी है।
आगे बात समझ, श्याम वही काम कर रहा है ना जहां श्याम काम कर रहा है, तो रिफ्लेक्सिव है। अब बात कर रहे हैं जहां एक्स काम कर रहा है वहां वाई कर रहा है, तो जहां वाई कर रहा है वहां एक्स भी तो कर रहा है, तो ये सिमेट्रिक भी है। जहां एक्स काम कर रहा है वहां वाई कर रहा है, और जहां वाई काम कर रहा है वहां जेड कर रहा है, तो जहां एक्स काम कर रहा है वहां जेड भी काम कर रहा है, कर रहा है।
तो जेड कौन सा है?
कोई तीसरा ले ले, आगे बात समझ। तो ये जो फिफ्थ का जो आपको ए दिया है ना, ये रिफ्लेक्सिव भी है, सिमेट्रिक भी है, ट्रांजिटिव भी है, ठीक है।
तीनों ही
ठीक ठीक सर।
ये भी होएगा।
B, X and Y live in the same locality, ठीक है, सही है,
ये सेम ही है।
यही।
समझ गए बात को। जहां एक्स रह रहा है वहां एक्स खुद तो रह ही रहा है, जहां एक्स रह रहा है वहां वाई रह रहा है, जहां वाई रह रहा है वहां एक्स रह रहा है, सिमेट्रिक हो गया। जहां एक्स रह रहा है वहां वाई रह रहा है, जहां वाई रह रहा है वहां जेड रह रहा है, तो जहां एक्स रह रहा है वहां पे जेड भी तो रहेगा, तो ये ट्रांजिटिव भी हो गया, संक्रामक।
अब ध्यान से सुनो, C option, X is exactly seven centimetre taller than Y, X Y से सात सेंटीमीटर बड़ा है, सेंटीमीटर ये ना, सात सेंटीमीटर बड़ा है। तो पहला चेक करते हैं एक्स कोमा एक्स, क्या एक्स खुद से सात सेंटीमीटर बड़ा हो सकता है?
छोटा है।
<laughs> हो सकता है क्या समीर?
नो सर।
तू तो हो सकता है, बाकी वो नहीं हो सकता, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है। एक्स वाई से सात सेंटीमीटर अगर बड़ा है तो क्या वाई भी एक्स से सात सेंटीमीटर बड़ा हो जाएगा? ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता ना।
नहीं हो जाएगा अगर एक्स
अब एक्स वाई से अगर सात सेंटीमीटर बड़ा है, वाई जेड से अगर सात सेंटीमीटर बड़ा है, तो क्या एक्स और जेड में भी सात सेंटीमीटर का ही रहेगा डिफरेंस? नहीं रहेगा ना, ज्यादा हो जाएगा, चौदह का हो जाना चाहिए वैसे तो। तो ये ना रिफ्लेक्सिव है, ना सिमेट्रिक है, ना ट्रांजिटिव है। अब डी तुम्हारा फेवरेट आ गया, X is wife of Y, ठीक है, एक्स अगर वाई की वाइफ है, सॉरी, अब इसमें पहले रिफ्लेक्सिव चेक करते हैं, क्या एक्स एक्स की ही वाइफ हो सकती है?
पत्नी है। एक्स की पत्नी है। है।
क्या कोई स्वयं की वाइफ हो सकती है? नहीं हो सकती। एक्स वाई की है तो क्या वाई की एक्स की होगी? नहीं होगी, ठीक है क्या? अगली बात समझ, एक्स वाई की है, वाई जेड की है, तो क्या एक्स जेड की हो जाएगी?
की पत्नी को भी नहीं देता।
नहीं हो सकती। तो ये तीनों नहीं है। आगे बात समझ।
फिर हिंदी में क्यों नहीं
एक्स
नेक्स्ट,
बोला हिंदी में बोलो आप, समझ में नहीं आएगा।
एक्स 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 के पिता नहीं हो सकते।
तेरे लिए ई आ गया, ठीक है क्या? X is father of Y, X क्या एक्स का ही फादर हो सकता है?
नहीं।
नहीं हो सकता। एक्स वाई का फादर है तो वाई क्या एक्स का हो सकता है?
नहीं।
नहीं हो सकता। एक्स वाई का है, वाई जेड का है, तो क्या एक्स जेड का हो सकता है? नहीं हो सकता। समझिए बात को। अब आते हैं बच्चों सेकंड क्वेश्चन पे। आओ सभी सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन जो है बच्चों वो कह रहा है कि वास्तविक संख्याओं के समुच्चय पर यह परिभाषित है। सेकंड क्वेश्चन वास्तविक संख्याओं के समुच्चय पर परिभाषित है और relation are है, वो कह रहा है इसके एलिमेंट में जो relation है A comma B, A comma B में कह रहा है ए बच्चों लेस देन इक्वल होगा बी स्क्वायर के। ए क्या बच्चों लेस, ऐसे ही दे दिया वो क्वेश्चन। देखो ये समझते हैं अपने, A comma B, A comma B बच्चों, ए कोमा बी में relation है कि ए लेस देन इक्वल है बी स्क्वायर। अब ध्यान से सुनो, ऐसे क्वेश्चंस को समझने के लिए आपको कोई ना कोई एग्जांपल लेना पड़ता है, ठीक है। जिससे मैं एक एलिमेंट लूं बच्चों, ए बराबर मैं एक बटा तीन मान लूं, ठीक है, तो एक बटा तीन यहां पुट करना है अब आपको, ए कोमा ए चेक करना है कि आर में है या नहीं। चेक करते हैं ए कोमा ए आर में है या नहीं। वन बाई थ्री क्या लेस देन इक्वल होगा वन बाई थ्री के स्क्वायर से?
नहीं।
One by three less than equal one by nine.
नहीं हो गया।
एक बटा तीन छोटा होता है क्या एक बटे नौ से?
No sir.
नहीं नहीं हो।
नहीं होता ना, तो ये रिफ्लेक्सिव नहीं है।
आपको वही एग्जाम्पल लेने होते हैं जिनसे वो फॉल्स प्रूफ हो जाए। यानी आपने एक भी अगर ऐसा एग्जाम्पल ढूंढ लिया ना जो relation फॉलो नहीं करता तो वो क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा।
कल
ठीक है क्या, तो रिफ्लेक्सिव नहीं है ये। अब बात करते हैं ए कोमा बी अगर बिलोंग्स टू आर है, यानी अब अपने को अपनी मर्जी से एक पहला ऐसा लेना है जो ट्रू है और दूसरा चेक करना है। ठीक है, तो क्या, एक मिनट, जैसे दूसरे में इसने एग्जांपल लिया है एक बटा चार और एक का,
एक बटा एक।
एक बटा एक एक ही हो गया।
देखो लेट करते हैं बच्चों ए बराबर एक बटा चार और बी बराबर एक, ध्यान से देख लेना, एक बटा चार का स्क्वायर, सॉरी एक बटा चार, एक बटा चार क्या लेस देन इक्वल होगा एक के स्क्वायर से, एक बटा चार क्या छोटा बराबर होता है एक के, एक बटा चार छोटा ही होता, कोई भी एक कंडीशन हो जानी चाहिए।
छोटा
ठीक है, एक बटा चार छोटा होता ना एक से, होता है, तो क्या b कोमा ए की कंडीशन में, ध्यान से देख लेना, ये तो कौन सी कंडीशन चेक की है, a comma b, b comma a की कंडीशन में क्या एक लेस देन इक्वल होगा एक बटा चार के स्क्वायर से, क्या एक लेस देन इक्वल होगा एक बटे सोलह से, नहीं होगा ना, एक तो बड़ा होता है एक बटे सोलह से।
नो
इस बात का मतलब ये भी क्या है बच्चों, सिमेट्रिक नहीं है, सममित नहीं है। क्वेश्चन है हमारे पास a less than equal b square, तो ए बी पर ये लगाते हैं, ए क्या है बच्चों, less than equal b square equation one, B और सी पे लगाओ, बी लेस देन इक्वल बच्चों हो गया सी स्क्वायर। हमारे पास आना क्या चाहिए, ए लेस देन इक्वल होना चाहिए सी स्क्वायर, ये आना चाहिए ना रिजल्ट। लेकिन ए जो बी स्क्वायर है उसकी वैल्यू जो अपने यहाँ पुट करेंगे, हमारे पास आउटकम क्या आना चाहिए, आउटकम ये आना चाहिए, अगर ए और सी में भी relation हुआ तो उत्तर क्या आना चाहिए बच्चों, हमें ये बनाना है A less than equal C square. आप चेक करो क्या यहां से ऐसा पॉसिबल है क्या बनना, ये चेक करते हैं। देखो हमें क्या चाहिए, बी नहीं चाहिए, तो बी की जगह अपने यहां से वैल्यू पुट करें, तो अपने इसका स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर ये बन गया B square less than equal C square. B square की वैल्यू बच्चों पुट की, सॉरी यहाँ पे सी की पावर फोर बनेगी ना, बी का तो स्क्वायर हो जाएगा, सी की पावर फोर बनेगी। लेकिन हमारे पास जब बी स्क्वायर की वैल्यू जब आप यहाँ से पुट करोगे ए, तो ए बराबर ए लेस देन इक्वल आ गया सी की पावर फोर से। लेकिन आना क्या चाहिए था, अगर ए और सी में relation होता तो ए लेस देन इक्वल आना चाहिए था सी स्क्वायर। इस बात का मतलब ये A comma B belongs to R, B comma C belongs to R, but A comma C not belongs to R है बच्चों। अर्थात इस कंडीशन के अंदर ये संबंध अगर हो तो function जो relation है वो संक्रामक भी नहीं होगा, नहीं होगा। यहाँ पे भी नहीं हुआ और वो भी नहीं हुआ, ना ये रिफ्लेक्सिव है, ना ये सिमेट्रिक है, ना ये ट्रांजिटिव है। इसका एग्जाम्पल थोड़ा सा याद रखना, या अगर आप में सक्षमता है तो वहां पे बना लेना।
ये
हाँ जी बोलिए।
ये जो लेट करा है सर और बी कुछ भी लेट
ये कुछ भी लेट कर सकते हो, लेकिन लेट वो करना है जिससे ये फॉल्स प्रूफ हो जाए। अगर ऐसी कोई डिजिट है ही नहीं जिससे फॉल्स नहीं होता तो धक्के से मत करे आना। अगर ऐसी कोई डिजिट है ही नहीं फिर उसका मतलब तो ये सिमेट्रिक है।
यहाँ एक बटा यहाँ एक बटा चार लेट के या कुछ।
हाँ, एक तीसरा क्वेश्चन पढ़ो, तीसरा क्वेश्चन पढ़ो बच्चों। तीसरा क्वेश्चन है, आर है बच्चों हमारे पास ए कोमा बी, जहां बी बराबर क्या है बच्चों, ए प्लस वन। चल रहा है क्या देखना,
क्या वीडियो चल रही है?
कितना हो गया टाइम, ये घंटे से ऊपर हो गया।
एक घंटे कंप्लीट।
पचपन पचपन मिनट। अरे घड़ी एक घंटा हो जाती है ये।
ठीक है, देखो तीसरा किस पे डिफाइन है, सेट क्या है,
चोर है मोबाइल। एक
one two three four five six.
इतना इतना
बच्चों मैं इसके एलिमेंट बना देता हूं और आप खुद ही बता दोगे कि ये, मैं इसके एलिमेंट बना देता हूं, आप खुद ही बता दोगे कि ये है या नहीं। यहाँ पे ए की जगह वन रखो, बी कितना आ गया टू, ए की जगह टू रखा तो थ्री, थ्री रखा तो फोर, फोर रखा तो फाइव, फाइव रखा तो सिक्स, सिक्स नहीं रख सकते, सेवन बन जाएगा, इसे बाहर चला जाएगा।
दो। थ्री। कुछ ही नहीं है ये।
ठीक है, एक को एक ए में तो है लेकिन एक कोमा एक इसमें है ही नहीं, तो बात खत्म, रिफ्लेक्सिव नहीं है। एक कोमा दो है, दो कोमा तीन है, लेकिन एक कोमा तीन है
नहीं
नहीं है।
नहीं है, तो ट्रांजिटिव नहीं है। एक कोमा दो है लेकिन दो कोमा एक दिख रहा है
नहीं है।
नहीं है।
नहीं है, तो ये सिमेट्रिक नहीं है। आगे बात समझ, तो इतनी सी बात थी इसके अंदर। तो फोर्थ है relation कह रहा है किस पे परिभाषित है, वास्तविक संख्याओं के समुच्चय पे। ये जो आर डार्क लिख देता है ना, इसका मतलब होता है रियल नंबर का सेट है ये। जब किसी को डार्क कर दिया जाता है अल्फाबेट को तो वो एक सेट बन जाता है, और कैपिटल आर है, this means वो रियल नंबर का सेट है, वास्तविक संख्याओं का समुच्चय। पहली कंडीशन चेक करते हैं, A less than equal B, तो ए कोमा ए के लिए बच्चों हो गया कि ए कोमा ए यानी ए क्या खुद से छोटा या बराबर हो सकता है,
नहीं हो सकता।
बराबर
आइदर और कंडीशन है, कोई एक ट्रू होनी चाहिए, है ना। तो ये ट्रू हो गया, तो ये क्या है, स्वतुल्य है, रिफ्लेक्सिव है।
वहाँ बी क्या करती है? अगर बी लिखे A less than B.
कहाँ भी तो खोते A less than equal B का मतलब है जब ए कोमा ए लेंगे तो A less than equal A हो जाएगा। ठीक है, स्वतुल्य है क्या?
Yes sir.
चेक कर ले।
है सर है।
अब देखो, जैसे जैसे A B A less than equal B है, A less than equal B, तो क्या B less than equal A हो जाएगा?
नहीं
नहीं होगा ना। जैसे एक बच्चे छोटा इक्वल मान लिया तीन के, वैसे तो ये तीन के छोटा वाला केस चलेगा, तो क्या तीन छोटा इक्वल हो गया एक से?
नो सर।
नहीं हो गया ना। तो ये क्या है, सममित नहीं है,
नहीं है।
सही है।
सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है। ए अगर बी से छोटा है, बी सी से छोटा है, तो ए सी से छोटा होगा। ए बच्चों लेस देन इक्वल है B, B less than equal है C, so A is also less than equal C, हो गई होगा।
होगा।
एक तीन से, तीन पांच से, तो एक पांच से भी तो हो ही गया छोटा, ठीक है। आगे बात समझ, तो ये ट्रांजिटिव है, चेक करो, सही है।
करना
तो हो गया ये फोर्थ क्वेश्चन।
ये क्या सिद्ध करना है सर जी कुछ?
हो गया। हो तो गया
तो बच्चों फिफ्थ जो क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन पढ़ो कि जो relation आर है वो क्या है बच्चों, A comma B belongs to क्या है, सॉरी ए कोमा बी में relation है जहां ए क्या है बच्चों लेस देन इक्वल क्या है बी की क्यूब, ये हमारे पास क्या है बच्चों relation. तो इसको भी हमें एक एग्जांपल से समझना पड़ेगा। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्या कोई digit A, A comma A में relation लगा रहे हैं, खुद से, खुद के बराबर या खुद की क्यूब के छोटी हो सकती है।
बड़ी हो सकती है। नहीं।
तुम बराबर वाला केस सोच रहे हो वन की केस में, वन के केस में सोच रहे हो वन लेस देन इक्वल होता है वन की क्यूब के, लेकिन मैंने क्या कहा था, ऐसा केस सोचना है जिससे ये फॉल्स हो जाए। ये ले लिया बच्चे वन बाई थ्री, क्या वन बाई थ्री छोटी बराबर होगी वन बाई थ्री की क्यूब से? One by three one by twenty seven से छोटी थोड़ी होगी, नहीं होगी ना।
No sir.
तो इस केस में क्या हो गया बच्चे, ये फॉल्स हो गया, this means ये स्वतुल्य नहीं है, ठीक है। अब ध्यान से समझो ए कोमा बी वाली, ए लेते हैं एक बटा चार, बी लेते हैं एक, ए बराबर एक बटा चार है, बी एक है। ध्यान से देखो एक बटा चार छोटा या बराबर होगा एक की क्यूब से, यानी एक बटा चार छोटा होगा एक से, सही बात है। जब हम A comma B belongs to R लेके चलते हैं ना, तो बच्चों ये वाला केस ट्रू लेके चलते हैं और हमें ये वाला चेक करना होता है इफ और then, समझ रहे हो ना कि ये सही होने की कंडीशन में क्या ये भी सही होगा। चेक करते हैं, एक बटा चार छोटा इक्वल हो गया वन की क्यूब से, ये ट्रू हो गया। अपने चेक करते हैं बी कोमा, ये ए कोमा बी चेक कर लिया ना, अब क्या चेक करते हैं बच्चे, बी कोमा ए, एक क्या लेस देन इक्वल होगा एक बटा चार की क्यूब के?
नहीं
क्या एक छोटा या इक्वल होगा एक बटे चौसठ से? नहीं होगा, एक तो बड़ा है इससे। दिस मीन्स ये सिमेट्रिक नहीं है। अब बच्चे बात करते हैं अपने ट्रांजिटिव पे। ट्रांजिटिव तो वैसे ही हो जाएगा, ए बच्चों लेस देन इक्वल हो गया बी की cube equation one, B less than equal हो गया सी की क्यूब इक्वेशन टू। हमें यहाँ पे ए कोमा सी में relation लाना है, यानी हमें क्या लेके आना है, वही बात, ए लेस देन इक्वल सी की क्यूब। लेकिन मैं इसकी दोनों तरफ क्यूब करता हूँ, क्यूबिक बोथ साइड, तो ये बन गया बी की cube less than equal C की पावर थ्री थ्री जा नाइन, पावर पे पावर, पावर का मल्टीप्लाई, बी की क्यूब की वैल्यू पुट कर दी, ए लेस देन इक्वल हो गया सी की पावर नाइन, लेकिन हमें क्या चाहिए था, A less than equal C की पावर थ्री, तो ये ट्रांजिटिव भी नहीं है। ऐसे क्वेश्चन फंसा देते हैं, एस, इसलिए ऐसे क्वेश्चन ढंग से कर लेना। अगली बात समझ, इनको एक दो बार करके देखोगे ना तब पता चलेगा ये लेस देन इक्वल वाले क्वेश्चन। सिक्स्थ क्वेश्चन पढ़ो, सिक्स्थ क्वेश्चन ध्यान से समझो, कितने क्वेश्चन होते हैं उतने तो करें जितने हो जाएं।
सर दो मिनट और
कुछ क्वेश्चन है जो वर्बली हो जाएंगे, मैं वर्बली आपको समझा रहा हूँ।
बहुत ही सारे
सिक्स्थ क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन में बच्चों आपको संबंध दे रखा है आर बराबर एक कोमा दो, दो कोमा एक, ठीक है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन में बच्चों हमारे पास जो relation दे रखा है वो किस सेट पे डिफाइन है, समुच्चय क्या है, एक कोमा दो कोमा तीन है। तो बच्चों ध्यान से देखो, समुच्चय ए पे डिफाइन है, एक कोमा दो कोमा तीन, ए मान लिया उसको, तो क्या relation जो दे रखा है उसमें एक कोमा एक है, दो कोमा दो है, तीन कोमा तीन है, नहीं है ना। दिस मीन्स जो function है वो रिफ्लेक्सिव नहीं है, स्वतुल्य नहीं है। अब देखो relation में बच्चों एक कोमा दो दे रखा है, तो क्या दो कोमा एक भी है? जी हाँ है, इसका मतलब वो सिमेट्रिक है, ठीक है। लेकिन relation, relation में बच्चों एक कोमा दो है, दो कोमा एक है और एक कोमा एक भी तो है। ध्यान से देखो, एक कोमा दो है, दो कोमा एक है और एक कोमा एक भी तो है, है क्या एक कोमा एक दिख रहा है?
नहीं नहीं है
नहीं है।
नहीं है ना। एक कोमा दो है, दो कोमा एक है, लेकिन एक कोमा एक नहीं है। दिस मीन्स ये ट्रांजिटिव नहीं है, संक्रामक नहीं है।
नहीं।
समझ रहे हो ना बात को?
सही है।
यही तो प्रूफ करना था,
यस सर।
मैंगो सच में है एक कोमा एक।
ठीक है। सिमेट्रिक है लेकिन ना रिफ्लेक्सिव है ना ही ट्रांजिटिव है, समझ गए बात को? अब ध्यान से समझो सातवां question, R equal X comma Y, X और वाई में समान पेजों की संख्या, X and Y have same number of pages.
चार
ध्यान से समझो, क्या एक्स में खुद के बराबर ही पेज होंगे? एक्स जैसे कोई किताब है, क्या किसी किताब में खुद के बराबर ही पेज होंगे? होंगे, यानी x comma x belongs to क्या है, आर है, तो ये रिफ्लेक्सिव हो गया। एक्स में वाई के बराबर अगर पेज है तो क्या वाई में एक्स के बराबर भी पेज होंगे? होंगे, होंगे ना, समझ रहे हो बात को?
होंगे। हाँ।
तो ये सिमेट्रिक भी है, सममित भी है। एक्स में वाई के बराबर पेज है, वाई में जेड के बराबर पेज है, तो क्या एक्स में भी जेड के बराबर होंगे? होंगे ही। इसका मतलब ये ट्रांजिटिव भी है, संक्रामक भी है। तो हो गया सातवां क्वेश्चन।
तो
इसका मतलब ये तुल्यता संबंध है। ध्यान से सुनो मेरी बात, जब भी किसी relation में ये तीनों बातें हो जाए, कौन कौन सी? स्वतुल्य, सममित और संक्रामक, reflexive, symmetric and transitive, this means वो क्या एक तुल्यता संबंध है बच्चों, इक्वलेंस relation है। आगे बात समझ। इसके बाद पढ़ो आठवां क्वेश्चन। आठवें क्वेश्चन में बच्चों वो हमें कह रहा है कि एक सेट आर है जो एक दो तीन चार पांच पे डिफाइन है, ठीक है, सॉरी एक relation आर है जो सेट ए पे डिफाइन है, ए क्या है one, one two three four five, और जो आर है बच्चों वो किस नियम से एक दूसरे से relation रखते हैं कि ए माइनस बी जो है बच्चे क्या है,
माइनस
ए माइनस बी जो है बच्चे उसका मॉडुलस क्या है, इवन है। तो मैं ये करके दिखाता हूं, देखो ध्यान से। कौन सा क्वेश्चन है? क्वेश्चन नंबर एट है बच्चों, ध्यान से सुनो। relation आर जो डिफाइन है क्या कह रहा है, मॉडुलस जो एक्स माइनस वाई क्या कह रहा है, is an even,
A comma B है।
A comma B है क्या,
यस सर और A A minus B.
A minus B is an even number, और किस पे डिफाइन है ये, सेट ए पे। सेट ए के एलिमेंट बता,
एक दो तीन चार पाँच छः।
एक दो तीन चार पाँच।
पाँच ही तक है।
पांच तक है क्या?
Yes sir.
Yes sir.
मुझे एक बात बताओ, आर यहां पे तुमको पहले वन लेना है, तो क्या वन कोमा वन relation होगा? वन कोमा वन का मतलब है एक में से एक गया जीरो, जीरो इवन है, इवन है ना, सम संख्या होती है जीरो, न्यूट्रल है, तो वन कोमा वन relation में है, है। अब वन का टू के साथ डिफरेंस ओड बनेगा, वन का थ्री के साथ इवन बनेगा ना,
यस सर।
इवन
तो वन का थ्री के साथ है, थ्री का वन के साथ भी होगा, एक और तीन का अंतर माइनस इवन है तो तीन और एक का भी तो इवन ही होगा। एक में से तीन गया माइनस के दो, लेकिन मॉडुलस लिखा है प्लस का दो, इवन, तीन में से एक गया दो, दो भी इवन हो गया, ठीक है।
माइनस के दो।
अब बच्चों वैसे मैं वो तो लिख दूं पहले, एक का एक के साथ, दो का दो के साथ भी तो होगा, तीन का तीन के साथ भी होगा, चार का चार के साथ भी होगा और पांच का पांच के साथ भी होगा। क्यों होगा? क्योंकि इनका डिफरेंस हमेशा क्या रहेगा, जीरो ही रहेगा, ठीक है, सॉरी इवन ही रहेगा, डिफरेंस जीरो रहेगा और जीरो क्या होता है, इवन होता है, इसलिए इवन भी है वो। एक का किस किस के साथ कर दिया, एक का तीन के साथ हो गया, एक का अब पांच के साथ होगा ना, बताओ, एक और पांच का डिफरेंस चार बन गया ना,
हाँ होगा।
पाँच इंटू एक।
और पांच कोमा एक, ठीक है। अब दो का किसके साथ होगा, दो का चार के साथ हो गया बच्चों, और तीन का किसका हो गया, पांच के साथ।
चार।
दो का चार के साथ है तो चार का दो के साथ भी हो गया और पांच का तीन के साथ भी हो गया, ठीक है।
पाँच।
अब ध्यान से सुनो, एक दो तीन चार पांच, क्या?
एक का चार।
एक का चार के साथ तीन बनेगा ना उत्तर, अंतर उनका तीन बन गया,
इवन
तीन ओड होता है। ध्यान से सुनो, एक दो तीन चार पाँच सेट ए में है तो क्या one comma one, two comma two, three comma three, four comma four, five comma five सारे relation में है? है, इसका मतलब स्वतुल्य है, रिफ्लेक्सिव है। ये सारे के सारे लिख देना, one comma one belongs to R, two comma two belongs to R, ऐसे ही five comma five belongs to R. अब ध्यान से समझ लो, ए कोमा बी सामने देख, एक कोमा तीन है तो क्या तीन कोमा एक है?
यस
एक कोमा पाँच है, पाँच कोमा एक है, दो कोमा चार है, चार कोमा दो है, तीन कोमा पाँच है, पाँच कोमा तीन है, सारे लिख देना, ठीक है।
सीमित है।
या ऐसे कह देना ए कोमा बी है तो बी कोमा ए भी है संबंध में, इसलिए दिया गया फलन क्या है, सममित है, सिमेट्रिक है। फलन नहीं संबंध, ध्यान सुनो, फलन आगे आएगा, अभी फलन नहीं कर रहे, सिर्फ relation कर रहे हैं। ट्रांजिटिव, एक तीन है, तीन पांच है, तो क्या एक पांच है? जी हाँ है। एक और तीन का डिफरेंस अगर इवन है, तीन और पांच का अगर इवन है तो एक और पांच का भी तो इवन ही होगा, समझ रहे हो बात को? तो ये भी लिख देना इसके अंदर, तो ये भी क्या है और ये भी क्या है बच्चों, है
इसमें और कुछ पूछा क्वेश्चन
क्या?
और कुछ क्वेश्चन पूछा इसमें?
हाँ, एट्थ के अंदर बच्चे पहले तो ये पूछा है कि इक्विवेलेंस relation है या नहीं, पहले तो इतना पूछा है, सेट ए के ऊपर पूछा है, ठीक है। तो सेट ए पर तो है, बता दिया तुमको। फिर वो कह रहा है आपको कि अब आपको एक सेट लेना है, कौन सा, एक तीन पांच, वो दो कोमा चार से रिलेट करता है, but no element of one three five is related to any element of two comma four. वो कह रहा है कि वन कोमा थ्री कोमा फाइव जो है इसके एलिमेंट टू कोमा फोर के एलिमेंट से relation नहीं रखते। relation क्यों नहीं रखते ये आपको बताना है। relation ऊपर लिखा हुआ है आपको क्या, ए माइनस बी इवन है, तो एक और दो का डिफरेंस इवन है क्या बताओ? नहीं है ना। एक और चार का इवन है, नहीं है। तीन और दो का नहीं है, तीन और चार का नहीं है, पांच और दो का नहीं है, और पांच और चार का भी नहीं है। समझ गए बात को? इस बात को ऐसे समझो, ध्यान से सुनो। तुमने इलेवेंथ क्लास में एक चीज सीखी थी, वो कह रहा है सिद्ध करके दिखाओ कि आपको एक सेट दिया है, कौन सा सेट ए क्या है बोलो, एक दो तीन है क्या?
एक तीन पाँच।
एक तीन पांच जो है वो बी जो सेट है क्या है, दो चार है।
दो चार।
वो कह रहा है इसके साथ वो संबंध नहीं रखता। ए और बी में जो संबंध होते हैं ना, वो जो ए क्रॉस बी होते हैं, ए क्रॉस बी के एलिमेंट देखो ध्यान से, एक कोमा दो, एक कोमा चार, तीन कोमा दो, तीन कोमा चार, पाँच कोमा दो, पाँच कोमा चार।
पाँच पाँच
ये जो एलिमेंट है, क्या ये सारे के सारे एलिमेंट जिस relation को फॉलो कर रहे हैं, जो नियम आपको दिया था कि दोनों का डिफरेंस इवन होना चाहिए, सम संख्या होना चाहिए, क्या उसको फॉलो कर रहे हैं? एक और दो इवन होता है इनका डिफरेंस, इनका भी नहीं होता, इनका भी नहीं होता, ये सारे के सारे ओड दे रहे हैं आपको। इसका मतलब ये जो आपको सेट दे रहा है ए से, ये जो relation है ए से बी पर संबंध है ही नहीं।
कोई नहीं
कौन सा संबंध नहीं है? रिफ्लेक्सिव भी नहीं है, सिमेट्रिक भी नहीं है, ट्रांजिटिव भी नहीं है। आगे बात समझ, ए और बी के अंदर ए अगर आपके पास सेट एक तीन पाँच है, बी दो चार है, तो इनमें relation ऐसे लिखते थे आप क्लास इलेवेंथ में, अगर याद नहीं है तो मैंने लिख के भी दिखा दिया आपको। लेकिन ये उस relation के रूल को फॉलो नहीं करते जिनमें डिफरेंस क्या होता है, इवन। एक और दो का डिफरेंस क्या होता है, माइनस का वन, मॉडुलस लगाया उसमें तो प्लस का वन, लेकिन है वो ओड ही, ठीक है। नौवां क्वेश्चन है बच्चों, सेट ए पे डिफाइन है। ए सेट देखो क्या है, x belongs to Z, जहां जो x है बच्चों किससे किसके बीच में है, जीरो ट्वेल्व के बीच में है, ठीक है। और वो क्या कह रहा है, जो फर्स्ट है बच्चों उस relation के मैं एलिमेंट्स लिख के दिखाऊंगा आपको, सारे के सारे ध्यान से देख लेना। ए कोमा बी, जहां मॉडुलस ए माइनस बी बच्चों क्या है, is a multiple of four, चार का गुणज, मल्टीपल ऑफ फोर, चार का गुणज। देखो बच्चों ध्यान से, इसके एलिमेंट लिखते हैं ध्यान से, आप बताओ
ज़ीरो से बारह।
फॉलो क्या कर रहा है, ए माइनस बी। पहले आपको सिमिट रिफ्लेक्सिव वाले एलिमेंट चेक करने चाहिए, रिफ्लेक्सिव वाले। आप मुझे बताओ x zero के बराबर है, है जीरो से लेके बारह तक सारे एलिमेंट है अपने पास, क्या जीरो कोमा जीरो चार का मल्टीपल होगा?
नहीं होगा।
होगा। जीरो चार का मल्टीपल होता है, जीरो सभी का मल्टीपल होता है, सभी का गुणज है, ठीक है। तो जीरो कोमा जीरो यानी जीरो और जीरो का डिफरेंस जीरो आएगा, और जीरो का मॉडुलस जीरो आ गया, और जीरो चार का मल्टीपल होता है, होता है। ऐसे ही बच्चों एक कोमा एक भी होगा, क्योंकि एक और एक का डिफरेंस जीरो होगा, जीरो आ गया फिर से चार का मल्टीपल, ऐसे करके बच्चों ये सारे के सारे बारह कोमा बारह तक तो होंगे, बारह कोमा बारह तक सारे होंगे, ठीक है। अब आपको दिमाग लगाना है कि और कौन कौन से होंगे। अब आपको वही एलिमेंट लेने हैं जिनका डिफरेंस चार का पहाड़ा बने, ठीक है। जीरो के साथ और कौन आ सकता है,
दो।
चार,
दो पड़े।
जीरो और चार का डिफरेंस माइनस चार बनेगा जो चार के पहाड़े का हो गया, ठीक है। और चार कोमा जीरो ऐसे भी कर लिया करो ताकि साथ के साथ इसका एलिमेंट भी हो जाए। जीरो के साथ आठ,
आठ के साथ जीरो।
आठ के साथ जीरो, जीरो के साथ बारह और बारह के साथ जीरो, ठीक है। आगे बात समझ। अब बच्चों जीरो को छोड़ दो, एक के साथ
एक कोमा चार।
एक कोमा पाँच,
माइनस के चार।
पाँच कोमा एक, डिफरेंस चार रहना चाहिए ना, चार के पड़ेगा। फिर एक कोमा नौ,
आठ।
आठ आ गया, फिर नौ कोमा एक हो गया, फिर एक कोमा तेरह चाहिए, तेरह है ही नहीं, छोड़ दे।
दो कोमा
दो कोमा सात, नहीं दो कोमा छः, छः कोमा दो, चार आ रहा है उत्तर। फिर दो के साथ क्या, अ, दस, दस, दो और दस का डिफरेंस आठ आ गया, फिर दस कोमा दो, ठीक है।
नौ। ग्यारह।
फिर दो के साथ चौदह चाहिए, चौदह है नहीं उसके अंदर, तो दो वाला हो गया। अब तीन के साथ
तीन कोमा सात।
तीन कोमा पहले आ गया सात, सात कोमा तीन, फिर तीन के साथ आ गया बच्चे हमारे पास ग्यारह, फिर ग्यारह कोमा तीन, फिर आ गया बच्चों हमारे पास तीन वाला हो गया,
आठ कोमा चार। आठ।
चार वाला।
फिर चार के साथ हो गया बच्चे आठ,
आठ चार।
आठ के साथ चार।
और आठ के साथ चार हो गया,
आठ के साथ चार।
चार के साथ बारह।
फिर चार के साथ बारह और बारह के साथ चार हो गया।
चार।
सारे एलिमेंट लिख के दिखा रहा हूँ आपको ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ आ जाए। अब देखो, और तो चार के साथ सोलह चाहिए था, सोलह ही नहीं। पाँच के साथ नौ, नौ के साथ पाँच, पाँच के साथ तेरह, तेरह है ही नहीं।
तेरह है। छः।
छः के साथ दस, दस के साथ छः, बस सात के साथ ग्यारह, ग्यारह के साथ सात आ गया, ठीक है।
बस।
फिर आठ के साथ बारह और बारह के साथ आठ। तो ये एलिमेंट, इतने एलिमेंट बनेंगे। ये जो एलिमेंट है इतने, ये सारे आपको बता रहा है कि रिफ्लेक्सिव तो है, स्वतुल्य तो है। अगर इतने सारे आपको एलिमेंट नहीं लिखने होते तो वो कंडीशन क्या होती? वो कंडीशन ये होती कि a comma a, a belongs to A के लिए, a comma a belongs to R, a minus a का मॉडुलस इक्वल जीरो, ये लिख देते हैं zero is a multiple of four, और हमें ये सारे की सारी, ये सारे एलिमेंट लिखने की जरूरत नहीं है। ये क्यों लिखे हैं? ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। तो ये रिफ्लेक्सिव है। बात करते हैं symmetric.
है ये भी।
Symmetric A comma B belongs to R, ठीक है, इसको मैं ऐसे डिफाइन कर देता हूं, A minus B is a multiple of 4, then we know that B minus A is also multiple of 4, so B comma A, so B comma A also belongs to R, उसको ऐसे लिखा जाता है। आगे बात समझ, आप सभी चेक कर सकते हो इसके अंदर। देखो ये देखो जीरो कोमा आठ है तो आठ कोमा जीरो है, दो कोमा दस है तो दस कोमा दो है, हमने लिखे ही उस तरीके से सारे के सारे। अब ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव के मतलब A comma B belongs to बच्चों आर है, this means A minus B is a multiple of 4। फिर हमें क्या लेके चलना होता है, बी कोमा सी भी तो ट्रू लेके चलना होता है, this means B minus C is a multiple of 4। तो हमें ये पता है ए माइनस बी अगर 4 का मल्टीपल है, बी माइनस सी है, तो ए और सी में भी तो डिफरेंस 4 का मल्टीपल ही रहेगा, समझ रहे हो बात को। So A minus C is a multiple of 4, so A comma C also belongs to क्या होगा बच्चों, आर। अतः दिया गया संबंध ट्रांजिटिव भी है, सिमेट्रिक भी है, रिफ्लेक्सिव भी है, स्वतुल्य भी है, सममित भी है, संक्रामक भी है। क्या आपको आई बात समझिए? क्या है क्या तीनों? देखो अगर तीनों है तो इक्विवेलेंस भी है ये relation, ठीक है, तुल्यता संबंध है ये एक, चेक कर लो।
सॉरी
इसका सेकंड पार्ट क्या कह रहा है?
सेकंड
सेकंड में कह रहा है ए कोमा बी और ए बराबर है बी के।
है ही सर।
क्या कोई डिजिट खुद के बराबर होती है?
यस सर। एक यस सर।
ए बराबर होगा ए के, रिफ्लेक्सिव है। ए अगर बी के बराबर है
तो बी ए के भी होगा।
तो क्या बी ए के बराबर होगा बच्चों?
होगा।
होगा। ए अगर सी के बराबर है, सॉरी ए अगर बी के बराबर है, बी ए के बराबर है, वी हैव
तो बी ए के
बी बराबर है।
ए बराबर बी एंड बी बराबर ए, then
बी बराबर
बी बराबर सी होता है।
सॉरी बी सी लेके चलें, ए बी के बराबर बी सी के बराबर, सो ए भी तो सी के बराबर हो गया, so A comma C belongs to हो गया आर।
सी ए के बराबर ए
अतः दिया गया संबंध ट्रांजिटिव भी है।
तुलता है।
जब रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों हो, स्वतुल्य, सममित, संक्रामक तीनों हो, तो वो क्या होगा? इक्विवेलेंस relation होगा, तुल्यता संबंध भी होगा। आगे बात समझ?
प्रत्येक दशा में एक के संबंध।
अवयव को ज्ञात कीजिए।
क्या?
प्रत्येक दशा में एक से संबंधित अवयवों को ज्ञात कीजिए।
हाँ तो खुद के बराबर है, सारे के सारे ही होते हैं, ठीक है, छोड़ो। अब बच्चों अपने बात करते हैं, इसका टेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि give an example, tenth question कह रहा है कि give an example of relation which is, तो वो कह रहा है इसके जितने भी पार्ट्स हैं ना, टेंथ क्वेश्चन वैसे ही कर लेना, इसके जो जो आपको चाहिए वैसा देख लेना कौन सा क्वेश्चन हमने किया है। जैसे रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव और सिमेट्रिक तीनों चाहिए तो देख लेना कौन सा क्वेश्चन हमने किया है, वो लिख देना, ठीक है, ऐसे ही बाकी हो जाएंगे। अब बात करते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन पढ़ो सभी। अब सिंपल क्वेश्चन है, स्टेटमेंट वाले वैसे ही हो जाएंगे। ग्यारह नंबर पढ़ो, P कोमा Q दो पॉइंट है, distance of point P from the origin is same as the distance of point Q from the origin. वो क्या कह रहा है कि जो P की ओरिजिन से डिस्टेंस है उतनी ही डिस्टेंस Q की भी ओरिजिन से है, यही कह रहा है, यही कह रहा है ना, यही कह रहा है।
क्या नहीं वो अभी दिया था। कि नॉट इक्वल जीरो बराबर जीरो।
हाँ जीरो नहीं लेना, हाँ वो कह रहा है P की relation लिख रहा हूं, relation देखो ध्यान से, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, P की ओरिजिन से जो डिस्टेंस है मान ली OP, ठीक है, जैसे ये कार्टेशियन प्लेन है, यहाँ पे कोई पॉइंट P है, यहाँ पे कोई पॉइंट Q है, वो कह रहा है P की O से जितनी डिस्टेंस है ना ओरिजिन से, Q की भी उतनी है, ठीक है, यानी आपको OP बराबर OQ दिया है। अब ध्यान से सुनो, आपने एक पॉइंट लिया x comma y, P point लिया है, इसकी ओरिजिन से जो डिस्टेंस है OP root x square plus y square होगी, ओरिजिन से distance x square y square होगी,
हाँ।
रूट में क्या होगा?
डिस्टेंस फॉर्मूला है,
हाँ।
डिस्टेंस फॉर्मूला है। क्या किसी पॉइंट की जो डिस्टेंस होती है ओरिजिन से, वो क्या उसकी खुद की डिस्टेंस के बराबर ही होगी, ओरिजिन से डिस्टेंस के बराबर ही होगी? रिफ्लेक्सिव के लिए यही तो प्रूफ करना है। जो x की y से डिस्टेंस है वो x की y से डिस्टेंस के बराबर है। यहाँ पे तुम कंफ्यूज मत हो जाना कि x कोमा y की जो है वह x कोमा x की हो जाएगी, नहीं, यहाँ पे ये नहीं है, यहाँ पे कोऑर्डिनेट नहीं है, सॉरी यहाँ पे कोऑर्डिनेट है, यहाँ पे ऑर्डर्ड पेयर नहीं है, ये कोई क्रमित युग्म नहीं है कि a कोमा बी है तो a कोमा ए भी होना चाहिए, b कोमा बी भी होना चाहिए, वो चीज नहीं है। ये क्या है, ये एक डिस्टेंस है, ये पॉइंट है और O क्या बच्चों ओरिजिन है जीरो कोमा जीरो। O की जो P से डिस्टेंस है OP, वो क्या O की P से डिस्टेंस के बराबर होगी? इस चीज को ऐसे पढ़ा जाएगा डिस्टेंस को, समझ रहे हो ना बात को? ये डिस्टेंस है पूरी की पूरी, O की P से जो डिस्टेंस है वो क्या OP की डिस्टेंस के बराबर है? इसका कोऑर्डिनेट ऐसे लिखना चाहो तो लिख सकते हो, OP क्या OP बिलोंग टू R है, समझ रहे हो बात को? ओपी बिलोंग्स टू अगर ए है, ओपी बिलोंग्स टू अगर ए है, तो क्या OP comma OP belongs to A है? सही है, sorry OP comma OP belongs to R है, OP comma OP belongs to R ही होगा। समझ रहे हो बात को? ओपी ओपी के तो बराबर ही होगी, समझ रहे हो बात को?
Yes sir.
ओपी अगर ओक्यू के बराबर है, ओपी बराबर है ओक्यू के,
Q
तो ओक्यू बराबर ओपी भी तो होगी बच्चों।
O S
अगर ओपी डिस्टेंस ओक्यू के बराबर है तो ओक्यू ओपी के भी तो होगी, तो सिमेट्रिक भी है।
Yes sir. ये ये दोनों बराबर होगी।
ओपी अगर ओक्यू के बराबर है, ओक्यू अगर बच्चों ओआर के बराबर है, तो ओपी बच्चों ओआर के भी तो बराबर होगी।
yes
समझ रहे बात को? लिखने का तरीका है इंपॉर्टेंट, ठीक है। रिप्लाई कर देना कि आ रहा हूं दस मिनट में। अब आइए बारह नंबर क्वेश्चन, टी वन और टी टू, ठीक है, are define as set of A क्या है बच्चों? सभी त्रिभुजों का समुच्चय है, set of all triangle. T one और टी टू दो ट्राइंगल है, टी वन पहला है, टी टू दूसरा है। वो कह रहा है टी वन टी टू के क्या है? सिमिलर है, ठीक है, ये relation है उनमें। क्या कह रहा है? टी वन टी टू के समरूप है। तो देखो ध्यान से, क्या कोई त्रिभुज खुद के समरूप होता है?
होता है।
समरूपता क्या होती है? सिमेट्रिक क्या होती है? सिमेट्रिक क्या पढ़ते थे अपने? भुजाओं का अनुपात बराबर होता था और संगत कोण बराबर होता था।
बुझाओ का योग।
भुजाओं का अनुपात बराबर होता था, साइड्स का रेशियो इक्वल होता था, कोरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो। जैसे एबीसी अगर पी क्यू आर के सिमिलर होता था तो ए बी बटे में पी क्यू, बी सी बटे में क्यू आर, ए सी बटे में पी आर होता था ना, और कोरस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होते थे।
हाँ।
तो आपको ये बताना है, ये सिमेट्रिक समझ गए ना जो अपने टेंथ क्लास में करते थे, रेशियो इक्वल होता है।
Yes sir.
क्या कोई ट्रायंगल है उसका, उसकी साइड्स का रेशियो खुद की साइड्स के रेशियो के बराबर ही होता है? होता है।
Yes sir होता है।
जैसे एक ट्रायंगल है जिसकी साइड है तीन चार पाँच, तो उसकी खुद की साइड्स के साथ ही रेशियो क्या आएगा? तीन बटे तीन एक, चार बटे चार एक, पाँच बटे पाँच एक आ गया, ठीक है। और यही उसने एग्जाम्पल लेने के लिए कहा था क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट लाइन है, मैं क्वेश्चन समझा रहा हूँ, तेरे को पता है क्या?
हाँ सर।
आगे बात समझ। तो ये रिफ्लेक्सिव तो है, प्रत्येक त्रिभुज खुद के समरूप होता ही होता है। Every triangle is similar to its own triangle या similar to itself. So T one comma T one belongs to R होगा, अतः ये क्या है? रिफ्लेक्सिव है। टी वन अगर टी टू के सिमिलर है तो क्या टी टू भी टी वन के सिमिलर होगा? सही बात है।
होएगा।
अगर पहले अगर रेशो एक बटा तीन आ रहा है तो फिर तीन बटा एक आता जाएगा, यानी A B B C A C और P Q Q R P R के बीच में पहले एक बटा तीन एक बटा तीन है तो बाद में क्या आ जाएगा?
Yes sir.
तीन बटा एक तीन बटा एक तीन बटा एक आएगा, लेकिन है तो similar. This means T one T two के सिमिलर है तो टी टू टी वन के भी सिमिलर है, तो आप क्या लिख दोगे? T one comma T two belongs to R, this means T one similar to T two, then T two is also similar to T one, so T two comma T one also belongs to R, so given relation is symmetric, अतः दिया गया संबंध सममित है। टी वन टी टू के सिमिलर है, टी टू टी थ्री के है, तो टी वन भी तो टी थ्री के हो गई होगा, रेशियो तो सेम ही चलेगा।
ये नहीं आएगा। क्यों सर? त्रिभुज के क्यों नीचे वाला नहीं होती बराबर है।
समझ गए बात को? हाँ
त्रिभुज की जो नीचे वाली भुजा होती है बराबर नहीं होती दोनों के।
बराबर चल ही नहीं रही बात, यहाँ पे अनुपात बराबर होता है सिमिलैरिटी के अंदर। तो ये जो क्वेश्चन है बच्चों इलेवेंथ सॉरी ट्वेल्थ, आगे सभी को समझ हो जाएगा। तेरह number question, P one and P two have same number of sides, और ये क्या है, पॉलीगन है बच्चों, ठीक है, बहुभुज जिसको बोलते हैं। पी वन और पी टू क्या बहुभुज, जैसे त्रिभुज हो गया, चतुर्भुज हो गया, पंचभुज हो गया। तो P one comma P one अपने सोचते हैं, देखो क्या प्रत्येक बहुभुज में खुद के बराबर ही भुजाएं होती है? होती है ना, जो पॉलीगन है उसमें खुद के इक्वली साइड होगी। So P one comma P one belongs to R, अतः ये रिफ्लेक्सिव है। पी वन में पी टू के इक्वल अगर साइड है तो क्या पी टू में भी पी वन के इक्वल साइड ही होगी? आगे बात समझ? तो ये क्या है, सिमेट्रिक भी है। पी वन में पी टू के बराबर साइड है, पी टू में पी थ्री के बराबर साइड है, तो क्या पी वन में पी थ्री के बराबर होगी? होगी, ठीक है बच्चों। तो ये ट्रांजिटिव भी है, ठीक है। और ये भी कह रहा है कि ये साइड तीन चार पांच लेके करके दिखाओ, तो करके दिखा देना। अब फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, L one L two, L one is parallel to L two. ध्यान से सुनो, क्या कोई लाइन खुद के पैरेलल होती है क्या? जी हाँ होती है।
हाँ जी सर होती है।
पैरेलल की कंडीशन है कि एंगल जीरो बनना चाहिए, ठीक है, एंगल कुछ नहीं बनना चाहिए। तो प्रत्येक लाइन खुद के पैरेलल होती है, ये याद रखना बात को, इसलिए ये रिफ्लेक्सिव है, स्वतुल्य है। एल वन समांतर है एल टू के, तो क्या एल टू भी समांतर होगी एल वन के? होगी। तो ये सिमेट्रिक भी ऐसे लिख दोगे L one comma L two belong to R, L one समांतर है एल टू के, तब एल टू भी समांतर होगी एल वन के, फिर लिखोगे L two comma L one belongs to R, so relation is symmetric.
L two one
L one L two के पैरेलल है, एल टू एल थ्री के पैरेलल है, तो क्या एल वन एल थ्री के भी पैरेलल होगी? होगी होगी, समझ गए बात को। तो ये हो गया फोर्टीन नंबर क्वेश्चन।
सर कैंडिडेट को एक बार दोबारा।
फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है जो बच्चों, वो आपको ये ऑप्शन दे रखे हैं, relation दे रखा है, क्या सेट तो दे रखा है एक दो तीन चार, और relation दे रखा है बच्चों एक दो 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 एक एक चार चार एक तीन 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 दो। तो अगर आप इसको ध्यान से देखो तो एक दो तीन चार जिस सेट में ये डिफाइन है, तो क्या तुम्हारे पास एक एक दो दो तीन तीन चार चार है? जी हाँ है। अब ध्यान से देखना, एक कोमा दो है, क्या दो कोमा एक है?
नहीं है।
नहीं है, यानी ये क्या नहीं है, सिमेट्रिक नहीं है, ठीक है।
नहीं है।
रिफ्लेक्सिव तो था, सिमेट्रिक नहीं है। ट्रांजिटिव देखो एक कोमा दो है, दो कोमा दो है, एक कोमा दो है, ठीक है। एक तो बच्चों पंद्रहवां जो क्वेश्चन है उसमें जो डी है, आर एक इक्वलेंस कैसे हो गया इक्वलेंस, जब ये वो है ही नहीं, सिमेट्रिक ही नहीं है, तो कैसे हो गया इक्वलेंस?
बराबर है। सिमेट्रिक है।
कहाँ पे है? एक कोमा दो है, दो कोमा एक दिख रहा है तेरे को?
अच्छा।
नहीं है ना। ट्रांस तो बच्चे इसका देखो
बी हो सकता है सर।
ट्रांजिटिव है क्या? एक कोमा दो दो कोमा दो, एक कोमा दो है, ठीक है। एक कोमा तीन है, तीन कोमा तीन, ठीक है। तीन कोमा दो है, दो कोमा दो है, तीन कोमा दो भी है, तो ये ट्रांजिटिव ही है।
है सर
बी ऑप्शन है इसका, देखो चेक करो, सही है,
बी ऑप्शन है सर। है। अच्छा चेक कर। सही है। सही है।
सही है।
एन।
सोलवा, सोलहवें में कह रहा है कि बच्चों एक जो relation है डिफाइन है एन पे, एन यानी प्राकृत संख्याओं पे, तो वो कह रहा है कौन इसको सेटिस्फाई करेगा। पहले बात करें बी बड़ा है छः से, तो आप खुद ही देख लो खुद तो कि पहले तो कौन सा ऑप्शन है जिसमें बी बड़ा है छः से, बी सी और डी में है, ए नहीं है, तो पहले ए तो वैसे ही खत्म हो गया। अब बी अगर आप यहाँ पे आठ पुट करोगे, जैसे बी ऑप्शन अपने देखें, बी आठ पुट करेंगे तो आठ में से दो गए कितने आगे छः, लेकिन बी का तो एक्स तीन ही है, तो बच्चे आठ, अगर सी ऑप्शन चेक करें, आठ माइनस दो छः, तो छः आ गया, तो सी ऑप्शन इसका सही है, समझ रहे हो?
सी आ गया।
यानी उस इक्वेशन को कौन सा पॉइंट सेटिस्फाई कर रहा है, सीधी सी बात ये है। तो सोलहवां क्वेश्चन खत्म, इसके साथ ही हमारी 1.1 एक्सरसाइज क्या होगी, खत्म होगी।